Hello friends, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं BA program six semester third year वाले बच्चों का है। हिस्ट्री का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, पूंजीवाद और औद्योगिकरण। ठीक है, मैंने दो तीन साल के पेपर उठा के देखे फ्रेंड, ठीक है, उसमें पूंजीवाद का दे रखा था, ठीक है, इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप ज़रूर करें, आपको पेपर में बहुत सहायता मिलेगी, आप इसको ज़रूर करके जाएँ। तो समझते हैं पूंजीवाद क्या होता है। पूंजीवाद ऐसी व्यवस्था है जो मुक्त व्यापार को बढ़ावा देती है, ठीक है फ्रेंड। कहने का अर्थ है इसमें सरकार का कोई देन उद्देश्य नहीं होता है, ठीक है, कोई इस पर दबाव नहीं होता सरकार का। तो समझते हैं, जिसे मुक्त बाजार या अर्थव्यवस्था, ठीक है, जिसे मुक्त व्यापार भी कहते हैं और मुक्त उद्यम अर्थव्यवस्था भी कहा जाता है। पूंजीवाद दो शब्दों से मिलकर बना है, पूंजी प्लस वाद। पूंजी का अर्थ होता है धन संपत्ति से, ठीक है जो आपके पास धन संपत्ति रखी हुई है, ठीक है, उस पर आपका खुद का अधिकार होता है, उसको बोलते हैं पूंजीवाद, ठीक है। जैसे सोना चांदी, रुपया पैसा, मशीन आदि बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं पूंजी में, धन, घर, ज़मीन, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हैं। ऐसी चीज़ें धन जो आपको भविष्य में लाभ दिलाएं, पूंजीवाद कहलाता है, ठीक है फ्रेंड। तो आप देख लेना इसको। आगे बढ़ते हैं। पूंजीवाद, जिन देशों में पूंजीवाद अर्थव्यवस्था होती है वहाँ उद्योग एवं वस्तु और सेवाएं निजी कंपनियों या प्राइवेट सेक्टर यानी प्राइवेट कंपनियों के हाथ में होता है। यानी जिस देश में पूंजीवाद अर्थव्यवस्था होती है वहाँ उद्योग तो बढ़ता बढ़ता, वस्तुएं बढ़ती बढ़ती हैं, सेवाएं तो बढ़ती बढ़ती हैं, ठीक है, लेकिन जो इसका निगरानी होती है वो प्राइवेट सेक्टरों में होती है, ठीक है ना, इसमें सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। पूंजीवाद अर्थव्यवस्था में उत्पादन और उसका नियंत्रण सरकार के हाथों में ना होकर निजी व्यक्ति अथवा निजी कंपनियों के हाथ में होता है। उदाहरण के तौर पर कुछ देखते हैं, कंपनी निजी हाथों में होती है, ठीक है, कुछ क्षेत्रों को छोड़कर सभी निजी हाथों में होते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारी ऐसी कंपनियां प्राइवेट सेक्टर है फ्रेंड, ठीक है, उसमें गवर्नमेंट का कोई हक नहीं होता, बस आपको क्या होता है, गवर्नमेंट को टैक्स लेने से मतलब है, ठीक है ना। आप उद्योग में कितना वृद्धि कर रहे हैं, कितना, उसका कुछ परसेंट आपको सरकार गवर्नमेंट को देना पड़ता है, ठीक है। मुनाफे को बढ़ावा दिया जाता है, आपने देखा होगा कि इसमें मुनाफे को बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता है, ठीक है। शोषण भी होता है, आपको देखा श्रमिकों का शोषण होता है। आपने उदाहरण के तौर पे बता दूं, अगर आप कोई प्राइवेट कंपनी है फ्रेंड, अगर उसको कितना भी मुनाफा होता है लेकिन वो श्रमिक को जितना पहले पैसे देते थे, पेमेंट देते थे, उतना ही देते हैं, ठीक है। खुली प्रतिस्पर्धा होती है, यानी इसमें एक कंपनी दूसरे कंपनी से क्या होता है फ्रेंड, होड़ लगी रहती है कि कौन अधिक मुनाफे में रहेगी और कौन मार्केट में ज़्यादा, ठीक है, कमाई करेगी। शोषण होता है, आपने देखा होगा श्रमिकों को कितना शोषण हो रहा है फ्रेंड। अभी भी आप देख लो, कल कारखानों में ऐसा है कि पहले दस साल जो पहले आ, दो साल चार साल पहले जो वेतन दिया जाता था, ठीक है, उसमें कुछ थोड़ा सा वृद्धि करके अब दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये शोषण ही है फ्रेंड, ठीक है।
श्रमिक कितना मेहनत कर ले, ठीक है, उसको कोई उसका ज़्यादा मजदूरी के हिसाब से, ठीक है फ्रेंड, श्रम के हिसाब से उसको वेतन नहीं दिया जाता है। तो ये इसमें शोषण भी होता है। और इसमें औद्योगिकरण में, ठीक है फ्रेंड, पूंजीवाद आने से, ठीक है, क्या जो प्राकृतिक संसाधन है उनका भी दोहन होता है, बहुत सारी चीज़ें इसमें समझते हैं। तो अब समझते हैं पूंजीवाद तो समझ में आ गया फ्रेंड। अब औद्योगिकरण, ठीक है, औद्योगिकरण क्या है? औद्योगिकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें वैज्ञानिक तकनीकों का प्रयोग कर उत्पादन के साधनों में वृद्धि करना होता है, ठीक है, तथा मनुष्य को श्रम की जगह मशीनों से काम लेना होता है। आपने देखा होगा कि उद्योग के आने से, औद्योगिकरण के आने से क्या हुआ है फ्रेंड, नई नई मशीनें का ईजाद हुई है, ठीक है। पहले जो काम हाथों से होते थे अब वो उसका काम अब कौन कर रहा है, मशीन कर रही है, ठीक है फ्रेंड। इसके माध्यम से मनुष्य मशीनों पर निर्भर होता जा रहा है। आपने देखा होगा बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें आ गई हैं जो मनुष्य मशीनों के बजाय आप कर ही नहीं सकता, ठीक है फ्रेंड। आगे देखते हैं, सरल शब्दों में कहें तो औद्योगिक औद्योगिकरण एक ऐसी व्यवस्था है जो कृषि पर आधारित ना होकर मशीनों पर आधारित होती है। आपने पढ़ा होगा कि औद्योगिकरण के ना आने से पहले जो रोजगार का साधन क्या था, कृषि था फ्रेंड, ठीक है। उसमें प्राथमिक जो हमारी आर्थिक व्यवस्था थी वो कौन सी थी, कृषि थी। लेकिन जैसे जैसे औद्योगिकरण बनने लगा, ठीक है फ्रेंड, तो धीरे धीरे क्या हुआ, लोग उधर शहरों की तरफ शिफ्ट होने लगे रोजगार की तलाश में, ठीक है, और कृषि को छोड़ दिया गया। अब कृषि में कोई, अब कृषि में अभी आप देख लीजिए औद्योगिकरण का हस्तक्षेप हो गया है। अब कृषि को कार्यों को करने के लिए औद्योगिकरण की मशीनों की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है फ्रेंड। बहुत सारा ट्रैक्टर हो गया, मशीनें हो गई, ठीक है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें आ गई हैं जो कृषि को बढ़ावा भी दे रही हैं, ठीक है। औद्योगिकरण का वह समय है, यह काल है जब उत्पादन के घरों, उत्पादन लोगों के घरों से निकलकर कारखानों के बड़े स्तर मशीनों पर के द्वारा होने लगा, ठीक फ्रेंड। आगे देखते हैं, औद्योगिकरण का, औद्योगिकरण के आने से पहले हाथों से किसी वस्तु को बनाया जाता था, लेकिन, ठीक है, वस्तुओं को बनाया जाता था, लेकिन जैसे औद्योगिक आने के बाद सभी तरह का उत्पादन मशीनों से होने लगा। आपको पता है कि जब हमारे पास कोई कपड़ा, आप, आपने देखा होगा कि जो अंग्रेज थे क्या किए, कच्चे माल बनाने लगे, ठीक है। पहले हाथों से कपड़ा बनाया जाता था, लेकिन जब वो, वो आए तो उन्होंने क्या कच्चे माल को ले गए, फिर फैक्ट्रियों में बड़े बड़े नए नए कपड़े बनाने ईजाद किए, ठीक है, और उन्हीं को हमें बेचने लगे, और फिर हमने क्या किया, अपना उपनिवेश बना लिया, ठीक है। तो ये फ्रेंड जो काम हाथों से होने लगा, ठीक है, हाथों से काम क्या होता था, श्रम भी ज़्यादा लगता था, समय भी अधिक लगता था, ठीक है फ्रेंड, और अच्छी ज़्यादा क्वालिटी भी नहीं होती थी। तो यही है, तो जो काम हाथों से होने लगा था अब वो काम कौन कर रहा है, मशीन कर रही है। अब समझते हैं पूंजीवाद औद्योगिकरण का पहला चरण। पूंजीवाद औद्योगिकरण का पहला चरण व्यापारिक पूंजी, पूंजीवाद नाम से जाना जाने लगा तथा इसका काल पंद्रहवीं से अठारहवीं सदी तक माना जाता है। पूंजीवाद क्या हो गया था, व्यापार बन गया था, ठीक है फ्रेंड।
इसका काल क्या, कार्यकाल क्या है? पंद्रहवीं से अठारहवीं सदी में ही शुरू हो गया था ये। जब पश्चिमी देश जैसे इंग्लैंड, नीदरलैंड, फ्रांस, पुर्तगाल और स्पेन सभी पूंजीवाद सामूहिक शक्ति थी। ठीक है फ्रेंड, यहाँ से ही पूंजीवाद की शुरुआत हुई थी फ्रेंड, इन देशों से। ठीक है, और इन देशों ने क्या किया, औद्योगिकरण का विकास पूरे विश्व में फैलाया और बाद में धीरे धीरे उन देशों पर क्या कर लिया फ्रेंड, कब्जा कर लिया। जैसे इंग्लैंड, जैसे भारत ने क्या किया था, इसी तरीके से हमारे पे, हम लोगों पे क्या किया था, कब्जा ही किया था ना फ्रेंड, उपनिवेश बना लिया था, गुलाम बना लिया था। तो तो औद्योगिकरण के आने से गुलामी को भी बढ़ावा मिला था। इन देशों ने अपना औद्योगिकरण विकास पूरे विश्व के स्थापित करना शुरू कर दिया ताकि सभी राष्ट्रीय देश को अपना उपनिवेश या गुलाम बना सके। दूसरा चरण देखते हैं। दूसरा चरण उन्नीसवीं शताब्दी में विकसित हुआ। इस काल में उद्योग उत्पादन में निवेश तथा तकनीकी का विकास तेजी से बढ़ा। इस काल में स्टीम इंजन, कपड़ा, मशीन और कृषि में नए नए आविष्कार होने लगे। जो दूसरा चरण क्या था इसका, उन्नीसवीं शताब्दी थी। इसमें नए नए वैज्ञानिक तकनीकी, जैसे आपने देखा होगा स्टीम इंजन, ठीक है, रेल, कपड़ा, मशीन और भी नए नए आविष्कार होने लगे। यातायात उत्पन्न होने लगे। आपने देखा होगा कि जो भारत में रेलवे को लाने वाले कौन है, अंग्रेजी तो है फ्रेंड। तो अंग्रेज क्यों रेलवे बनाए, क्योंकि वो उत्पादन को वृद्धि करना चाहते थे कि अपने इस जगह से कच्चे माल को अपने शहरों में ले जाने के लिए उन्होंने क्या किया, यातायात को बढ़ावा दिया। यातायात की उत्पत्ति इस काल में हुई, जैसे रेलवे, कोयला, लोहा, दहन आदि संसाधनों का खोज हुई। इन संसाधनों का ने औद्योगिकरण में क्रांति ला दी। आपने पता होगा लोहा औद्योगिकरण में सबसे महत्वपूर्ण क्या है फ्रेंड, लोहा और कच्चे माल, ठीक है, क्योंकि लोहे से मशीनें बनाई जाती हैं और कच्चे माल से नए नए वस्तुएँ बनाई जाती हैं, ठीक है। तो संसाधनों की खोज हुई और इन्हीं संसाधनों ने औद्योगिकरण में क्रांति ला दी, जिससे बड़े स्तर पर कारखानों का निर्माण हुआ और मुक्त बाजार, मुक्त व्यापार को वृद्धि मिली, ठीक है फ्रेंड। ऐतिहासिक कारों के अनुसार पूंजीवाद के आने से नए नए तकनीकों का आविष्कार हुआ, कृषि क्षेत्र में वृद्धि हुई, जैसे मैंने बताया, ठीक है फ्रेंड। एक उदाहरण क्या है, कृषि औद्योगिकरण के आने से कृषि क्षेत्र में बढ़ावा हुआ। पहले लोग क्या हुए, कृषि क्षेत्र को छोड़ के शहरों में आने लगे, ठीक है फ्रेंड। तो फिर शहरों में भी का तेज़ी से मुक्त व्यापार बढ़ने लगा, लेकिन औद्योगिकरण ने फिर क्या किया, कृषि क्षेत्र में भी बढ़ावा दे दिया, नए नए मशीनों का उत्पाद करने लगा, जिससे नए नए क्या हुआ, फिर उत्पाद में वृद्धि होने लगी, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। नए नए औजार जैसे कीटनाशक, रसायन, ये सब क्या है, औद्योगिकरण के आने से ही तो हुआ है फ्रेंड। हस्तकारी वस्तुओं में गिरावट आ गई है। आपने देखा होगा जो हाथ हाथ से क्रिया की जाती थी अब मशीनों से होने लगा है, जैसे कपड़ा हो गया, बर्तन हो गए, बहुत सारी चीज़ें हैं जो पहले का लोग क्या करते थे, हाथों से बनाते थे फ्रेंड, ठीक है। उसमें बहुत सारे दिन लगते, बहुत प्रक्रिया होती थी, बहुत सारा टाइम लगता था, लेकिन अब नहीं है ऐसा, ठीक है।
मशीनों से वो काम दस में तुरंत हो जाता है फ्रेंड। पूंजीवाद औद्योगिकरण के विकास से हस्तकारी वस्तुओं में गिरावट आई है, क्योंकि हाथ से बनाए गए वस्तुओं में अधिक श्रम तथा समय लगता था। यह बढ़ती हुई मांग को पूरा नहीं कर सकते थे। आपने पता है कि जनसंख्या कितना तेज़ी से बढ़ने लगी, अब हाथों से कितना लोग कार्य करेंगे फ्रेंड, तो जिससे महँगाई भी बढ़ सकती है, ठीक है, महँगाई भी बढ़ी। तो जब औद्योगिकरण आया फ्रेंड, तो इन्होंने क्या किया, औद्योगिकरण के आने से जो वस्तुएँ और सेवाएँ का उत्पत्ति हो, वो मांगों को पूरा करने लगी, ठीक है। औद्योगिकरण के आने से बढ़ती हुई मांग को आसानी से पूरा करने कर लिया जाता था। इससे वस्तुओं को बनाने में अधिक समय भी नहीं लगता था। आपको पता ही है, मशीनों से कपड़ा और कुछ भी कोई भी वस्तु बनाने में अधिक से अधिक समय नहीं लगता फ्रेंड, लेकिन हाथों में लगता है। तो संसाधनों का प्रयोग मशीनों में होने लगा। जो प्राकृतिक संसाधन थे उनका उपयोग क्या है, मशीनों में आने लगा। औद्योगिकरण के आने से नए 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 प्राकृतिक संसाधनों का आविष्कार हुआ, जैसे विद्युत, प्राकृतिक तेल जैसे कोयला, तेल और भी तेल तेल, ये सारी चीज़ें क्या हुई, मशीनों को स्वचालित चलाने में मदद देने लगी, ठीक है। पहले क्या था फ्रेंड, जो बहुत सारी चीज़ें मशीनों को हाथों से चलाया जाता था, लेकिन जैसे जैसे तकनीक का बढ़ावा हुआ, तकनीक का वैज्ञानिकों तकनीकों का आविष्कार करने लगे, वैसे वैसे प्राकृतिक संसाधन से इन मशीनों को चलाया जाने लगा, जिससे श्रम में श्रम भी कम लगता था फ्रेंड, और मेहनत भी कम लग और मेहनत भी कम होती थी, ठीक है, और उत्पादन में ज़्यादा वृद्धि होती थी। तो हस्तक्रिया तथा जल हस्तक्रिया तथा जल शक्ति किए जाने वाले जल शक्ति से किए जाने वाले कार्य को स्थान भाप के इंजनों ने ले लिया। पहले क्या था, लोग हाथ से क्रिया करते थे, यानी हाथ से काम काम करते थे या जल शक्ति से करते थे, ठीक है। आपने बहुत सारे देखा होगा कि झीलों से जो पानी गिरता था उससे चक्कियाँ वगैरह चलाई जाती थी। तो ये सब प्राकृतिक संसाधन से ये सब कार्य होते थे, लेकिन जैसे जैसे औद्योगिकरण बढ़ा, ठीक है, इन दोनों क्रियाओं का निषेध हो गया, ठीक है फ्रेंड, ये दोनों क्रियाएँ पूर्ण तरह बंद हो गई हैं। इनका इन, इनका स्थान किसने ले लिया, भाप इंजनों ने ले लिया। इस्पात उद्योग में वृद्धि हुई, आपको पता है। बढ़ती हुई मांगों को पूरा करने के लिए नए नए उद्योग तथा कल कारखाने का विकास तेजी से बढ़ा। ऐसे कारखाने बनाए जाने लगे जहां यंत्रों के द्वारा यंत्रों को निर्माण किया जाए। आपने पता होगा कि मशीनों से ही मशीनें बनाई जाती हैं, ठीक फ्रेंड। तो जब इस्पात बढ़ने लगा, इस्पात में वृद्धि होने लगी, तो जब लोगों की मांग बढ़ने लगी वस्तुओं सेवाओं की, तो इन्होंने क्या किया, नए नए कारखाने खोलने स्थापित कर दिए, नए नए मशीनें बनाना स्टार्ट कर दिया, ठीक है फ्रेंड। आज ही उन्हीं का कहने का फ्रेंड मतलब है कि औद्योगिकरण के आने से या आपने देखा होगा कि अगल बगल शहरों में कितनी मशीनें वगैरह लगी हैं, ठीक है। अर्थव्यवस्था में सुधार हुआ है। औद्योगिकरण के आने से अर्थव्यवस्था कृषि क्षेत्रों से हटकर उद्योग की ओर बढ़ने लगी, अर्थव्यवस्था में वृद्धि होने लगी, ठीक है फ्रेंड। जैसे मैंने बताया कि लोग पहले क्या करते थे, कार्य कृषि में काम करते थे, लेकिन धीरे धीरे जैसे उनको शहर शहरों में स्थापित तो औद्योगिकरण का पता चला धीरे धीरे लोग, ठीक है, वो माइग्रेट होने लगे, ठीक है, वहाँ से यहाँ तक शिफ्ट होने लगे, ठीक है। और जिनके पास तो खेती नहीं होती थी फ्रेंड, दूसरों के खेत में काम करते तो उनके लिए तो एक क्रांति हो गई थी। कच्चे मालों को भारी मात्रा में मशीनों के द्वारा अधिक वस्तुओं का निर्माण होने लगा, लोगों को रोज़गार मिलने लगा, इस, इसमें बेरोजगारी कम होती है, ठीक है, इसने बेरोजगारी को भी कम किया। सन 2009 से 10 में उद्योग का विकास रोज़गार में 21 प्रतिशत बढ़ गया था, ठीक है। 2009-10 के आंकड़े के अनुसार देखा जाए तो रोज़गार जो था 21 प्रतिशत बढ़ गया था। शहरीकरण में विकास, आपने पता है कि औद्योगिकरण के आने से शहरों में कितना विकास हुआ है। पहले जितनी जनसंख्या शहरों में नहीं होती थी उतना गाँव में होती थी, लेकिन जैसे जैसे औद्योगिकरण शहरों में बढ़ने लगा फ्रेंड, ठीक है, शहरों की जनसंख्या बढ़ने लगी। औद्योगिकरण के आने से शहरीकरण में वृद्धि हुई और लोगों ने नए रोजगार की तलाश में शहरों की तरफ बढ़ने लगे और इसी के कारण कुटीर उद्योगों का पतन हो गया। शहरों में बड़े पैमाने पर उद्योगों को बढ़ावा मिला और लोग रोजगार की तलाश में शहरों की ओर बढ़ने लगे। नगरों का उदय व्यापारिक केंद्र बन गया था, ठीक है, जो शहर से क्या हो गए थे, व्यापार का केंद्र बन गए थे, यानी यहाँ पे रोजगार व्यापार करने का एक केंद्र बन चुका था। भूमिहीन श्रमिक वर्ग मूल संबंध कृषि, ठीक है, भूमिहीन श्रमिक जो वर्ग थे वो कृषि को छोड़कर क्या क्या औद्योगिक औद्योगिकरण रोजगार के रूप में उदय हो गया। आपको पता है कि जो जिनके पास खेती वगैरह नहीं होती थी फ्रेंड, तो उनको बड़ा दिक्कत होती थी, लेकिन जैसे औद्योगिकरण रोजगार आया, ठीक है, उनके लिए एक तो एक क्रांति से क्रांति से कम नहीं था, ठीक है। शहरी क्षेत्रों में बेहतर सुविधाएँ उपलब्ध हैं, आपको पता है, और भी एक कारण है औद्योगिकरण के आने से क्या हुआ, शहरी क्षेत्र में बढ़ावा हुआ, ठीक है, जैसे शिक्षा में बढ़ावा हुआ, स्वास्थ्य में बढ़ावा हुआ, परिवहन, ठीक है, परिवहन में वृद्धि हुई, तो इन्हीं को देख के क्या हुआ, लोग शहरों की तरफ आकर्षित होने लगे। आदि सुविधाएँ उपलब्ध थी, जिसके कारण शहरी क्षेत्र में लोग अधिक मात्रा में आने लगे। और ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में भारत के अधिक विकास के लिए शहरीकरण का लक्ष्य मनाया गया, ठीक है। आपने पता है कि पंचवर्षीय योजना में जो भारत को अधिक लाभ दिलाया है वो कौन दिलाया है, शहरीकरण। और शहरीकरण क्यों दिलाया है फ्रेंड, क्योंकि यहाँ उद्योग ज़्यादा है, औद्योगिकरण ज़्यादा है, ठीक है। आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी। बहुत ही सरल लैंग्वेज में बनाया फ्रेंड मैंने, ठीक है, इजी लैंग्वेज में। तो आपको अगर इससे कुछ फ़ायदा मिलता है फ्रेंड तो लाइक करें, शेयर ज़रूर करें। और, और एक और बात फ्रेंड, इसको आप ज़रूर कर लें क्योंकि ये पेपर में आने के बहुत सारे चांस हैं इसके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।